हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज सिक्सटीन पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं क्या है। In an entrance test that is graded on the basis of two examination. एक कोई भी एंट्रेंस टेस्ट है जिसके अंदर दो एग्जामिनेशन लिए जाते हैं और ग्रेडिंग जो है उन दोनों एग्जाम एग्जामिनेशन के बेसिस पे दी जाती है। The probability of randomly chosen student passing the first examination is zero point eight. First examination pass करने वाले स्टूडेंट की प्रोबेबिलिटी हमें दे रखी है zero point eight and the probability of passing the second examination is zero point seven और सेकंड वाले एग्जाम को पास करने वाले स्टूडेंट्स की प्रोबेबिलिटी दे रखी है zero point seven. The probability of passing at least one of them is zero point nine five. अब यहां पे क्या कर रखे है, एट लीस्ट वन को पास करने की प्रोबेबिलिटी दे रखी है zero point nine five. What is the probability of passing both? अब ध्यान से सुनो क्वेश्चन के अंदर क्या क्या गिवन है, क्या हमने फाइंड आउट करना है। हमें एक इवेंट है, एग्जाम्पल के तौर पे मान लो ये हमारा क्या है एग्जामिनेशन, इसके अंदर एक तो फर्स्ट एग्जाम है हमारा, एक सेकंड एग्जाम है। इसको हम ए इवेंट मान लेते हैं, इसको हम बी इवेंट मान लेते हैं। ए इवेंट को करने की प्रोबेबिलिटी दे रखी है zero point eight, B event को करने की प्रोबेबिलिटी दे रखी है जीरो पॉइंट सेवन। ये चीज तो हमें पता लग गई। उसके बाद क्या दे रखा है, the probability of passing at least one of them is zero point nine five. ऐसी प्रोबेबिलिटी दे रखी है कि मतलब कम से कम एक एग्जाम तो बच्चे ने पास किया ही हो, या फर्स्ट किया हो या सेकंड, तो उसकी probability zero point nine five दे रखी है। मतलब probability of A union B दे रखा है। ए यूनियन बी ही हमारा क्या होता है, मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी शो करता है, तो वो कितनी दे रखी है जीरो पॉइंट नाइन फाइव। अब दोबारा मैं बताऊंगा यहां पे आपको कैसे पता चला कि zero point nine five union given है हमें, बस यहीं पे कंफ्यूजन होगी, बाकी आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाली। Probability of passing at least one of them, A at least एक एग्जाम को पास करने की प्रोबेबिलिटी हमें कितनी दे रखी है जीरो पॉइंट नाइन फाइव। अब ध्यान से देखो, ए अगर मान लो कोई इवेंट है उसके अंदर एलिमेंट्स है one two three, B event है फोर फाइव सिक्स, तो ए यूनियन बी कैसे लिखा जाएगा, इन दोनों को ऐड करके कंबाइन लिख देंगे one two three four five six, यही तो होता है यूनियन। तो यहां पे क्या आता है, इन दोनों का टोटल और जो कॉमन वैल्यू होती है उनको बाहर निकाल देते हैं। तो ये हमेशा क्या होता है, ए और बी की वैल्यू से ग्रेटर होता है। तो ये यूनियन है, हमेशा क्या होगा, इन दोनों की वैल्यू से ग्रेटर मिलेगा। इंटरसेक्शन होता तो कम मिलता। ये चीज मैंने पहले भी बताई हुई है क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो यहां पे हमें क्या क्या दे रखा है ध्यान से देख लो।
Probability of event A मतलब फर्स्ट एग्जाम को पास करने की प्रोबेबिलिटी दे रखी है जीरो पॉइंट एट, सेकंड को एग्जाम को पास करने की प्रोबेबिलिटी दे रखी है जीरो पॉइंट सेवन और probability of A union B दे रखा है हमें जीरो पॉइंट नाइन फाइव। दोनों को पास करने की प्रोबेबिलिटी निकालनी है तो P of A intersection B। अब यहां से भी आपको पता चल सकता है दोनों को पास करने की प्रोबेबिलिटी निकालनी है मतलब ए भी होना चाहिए बी भी, तो इसका मतलब दोनों का इंटरसेक्शन ये हमने फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन के अंदर और कुछ भी नहीं था, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, बस स्टेटमेंट समझनी है। तो यहाँ पे probability of A intersection B किसके इक्वल हो जाएगी, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस में प्रोबेबिलिटी ऑफ बी माइनस में probability of A union B. ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, probability of A intersection B is equal to probability of A कितनी दे रखी है zero point eight, probability of B कितनी दे रखी है जीरो पॉइंट सेवन, माइनस में probability of A union B कितना दे रखा है zero point nine five. Solve out कर लो इसको, तो probability of A intersection B किसके इक्वल आ गया, जीरो पॉइंट एट और जीरो पॉइंट सेवन कितना हो गया हमारा zero point one five, sorry eight और सेवन क्या हो गया हमारा, ये हो गया one five one point five minus में जीरो पॉइंट नाइन फाइव। तो इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ गया, probability of A intersection B is equal to zero point five five. This is the answer. तो दोनों एग्जाम को पास करने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, जीरो पॉइंट फाइव फाइव। अभी मैंने बताया था इंटरसेक्शन दोनों की वैल्यू से कम आएगा तो आ गया ना, यूनियन दोनों से ज्यादा होता है, वो चीज भी आपको ध्यान रखनी है। ये ट्रिक ना कोई नहीं बताता, बहुत कम टीचर बताते हैं। तो ये आपके जो वन मार्क्स क्वेश्चन आते हैं, एम सी क्यू आते हैं या एंट्रेंस टेस्ट के अंदर आते हैं, वहां पे आपको यूटिलाइज करनी होती है ये ट्रिक। तो अगर ट्रिक अच्छी लगी हो, कंसेप्ट समझ में आया हो, इंटरसेक्शन और यूनियन को हम कैसे जल्दी पकड़ सकते हैं सकते हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, कमेंट करके जरूर बताइए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए चैनल को। Thank you students for watching Nexa classes.